हेलो PISCES, PISCES यानी MEEN राशि। नमस्ते, मैं सुरेश गौड़ स्वागत करती हूँ आपका आपके अपने SSS HINDI TAROT पर। तो आज हम 72 आवर्स CURRENT FEELINGS वाली रीडिंग करेंगे, जिसमें हम देखेंगे कि आप जो PISCES के पर्सन हैं वो PISCES के लिए उनकी CURRENT FEELINGS क्या है, वो उनके लिए क्या महसूस करते हैं, और PISCES अपने पर्सन के लिए क्या CURRENT FEELING रखते हैं, वो क्या महसूस करते हैं, और क्या अगले 72 आवर्स में जो PISCES के पर्सन हैं उनके लिए कुछ एक्शन लेंगे और इसकी गाइडेंस क्या रहने वाली है। तो ये एक जनरल रीडिंग है, जैसा कि आप जानते हैं ये सब पर 100% रेजोनेट नहीं होती, तो जिस पर जितनी रेजोनेट होती है प्लीज़ आप उसे एक्सेप्ट कर सकते हैं। तो ये 3 फरवरी से 9 फरवरी के लिए या 10 फरवरी के लिए वीकली यानी साप्ताहिक रीडिंग होगी। तो इसमें चलते हैं, ये एक जनरल रीडिंग है, तो जिस पर जितनी रेजोनेट होती है प्लीज़ आप उसे एक्सेप्ट करते हैं। चलिए देख लेते हैं जो PISCES के पर्सन हैं वो अपने PISCES के लिए क्या फीलिंग रखते हैं, उनके लिए क्या महसूस करते हैं। तो Knight of Swords, Four of Pentacles and the High Priestess. तो जो, जो PISCES के पर्सन हैं वो PISCES के लिए महसूस कर रहे हैं कि उन, उनको जो, जो पैसे पर जो फोकस किया हुआ है, जो या किसी चीज़ पर भी जो उनका कंट्रोल है, उस कंट्रोल को उन्हें रिलीज करने की ज़रूरत है। जिस चीज़ से उनको ओवर थिंकिंग से या किसी भी चीज़ से, जिस चीज़ से भी उनको ज़्यादा परेशानी हो रही है, जिस चाहे वो जॉब है, चाहे वो पैसा है, चाहे वो करियर है, चाहे बिजनेस है, जिस पर भी उन्होंने अनकंट्रोल्ड कंट्रोल किया हुआ है, जो मतलब उनको परेशानी दे रहा है, दुख दे रहा है, उन्हें उसे रिलीज़ करने की ज़रूरत है। और इसमें उन्हें समझदारी से, बुद्धिमत्ता से अपना काम लेने की ज़रूरत है, विवेक शील बनने की ज़रूरत है। वो इसमें ज्ञान बटोरें, अपना बुद्धिमत्ता से, समझदारी से वो इसमें आगे बढ़ें और वो चुप रहें, वो लड़ाई झगड़ा ना करें। इसमें समझदारी के साथ इन चीज़ इन चीज़ों को जो उनको परेशान कर रही हैं, दुख दे रही हैं, उसको रिलीज़ करें, उनको छोड़ें और आगे बढ़ें। और किसी चीज़ में भी वो जल्दबाजी में कोई भी एक्शन ना लें या कोई किसी चीज़ में भी जल्दबाजी ना करें, उसमें तहस ना खाएं। अगर कोई जल्दबाजी सामने वाला करने की कह रहा है तो उसको भी प्लीज़ वो रोकें और उन्हें कहें कि वो थोड़ा सा इसमें सोचें, समझें और समझदारी के साथ इसमें एक्शन लें या तभी उस काम को करें जब उनको लग रहा है कि वो काम उनके लिए ठीक है, तो इसमें ज़्यादा जल्दबाजी ना करें और सोच विचार करके जो जो चीज़ें उनको उनके फेवर में नहीं है, जो चीज़ें उनको परेशान कर रही हैं, दुख दे रही हैं, चाहे वो चाहे वो कोई जॉब है या पैसा है या करियर है या जो उनकी थिंकिंग है, उन चीज़ों को रिलीज़ करने की ज़रूरत है, उनको छोड़ने की ज़रूरत है और समझदारी के साथ इसमें बुद्धिमत्ता के साथ ज्ञान बटोरने की ज़रूरत है और जब उन वो इसमें चुप रहने की ज़रूरत है, विवेकशील रहने की ज़रूरत है और वो फील कर रहे हैं कि वो इसमें समझदारी के साथ ज्ञान बटोरें और समझदारी के साथ, विवेकशीलता के साथ, बुद्धिमत्ता के साथ इसमें समय देकर एक्शन लें या समय देकर इसको काम इसमें काम करें, वो इसमें कोई भी जल्दबाजी ना करें और जो चीज़ें उनको नुकसान दे रही हैं, जो चीज़ें उनके लिए बनी ही नहीं है, उन चीज़ों को वो छोड़ दें, उन चीज़ों को वो रिलीज़ कर दें तो ताकि उनको फ्यूचर में कोई परेशानी, कोई दिक्कत ना हो। जो चीज़ें उनके लिए बनी ही नहीं हैं, उन, उन्हें उन्हें ढील दे दे देनी चाहिए। तो अब PISCES अपने पर्सन के लिए क्या फील कर रहे हैं या उनकी करंट एनर्जी उनके प्रति क्या है? PISCES की करंट एनर्जी क्या है अपने पर्सन के लिए, चलिए देखते हैं। PISCES उनके लिए क्या महसूस कर रहे हैं। The hermit, strength और टू ऑफ कप्स। तो PISCES सोच रहे हैं कि जो अ, उ, उनके पर्सन है उनको समझदारी के साथ काम करना चाहिए, उनको अपना रास्ता खुद बनाने की ज़रूरत है, अपनी मंजिल खुद बनाने की ज़रूरत है। अगर वो दू, दूसरे के भरोसे रहते हैं तो वो वो काम उनका नहीं बन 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 सकता। उन्हें आगे बढ़ने की ज़रूरत है, लाइफ में अपना रास्ता खुद ढूँढने की ज़रूरत है। भले ही अब वो अभी के लिए उन्हें इसमें परेशानियाँ लगे, दिक्कत लगे, कठिनाइयाँ आए, लेकिन अगर वो अपना रास्ता खुद बना लेते हैं, अपनी मंजिल खुद तय कर करते हैं, तो उसमें उन्हें एक रोशनी उनके अंदर से प्रज्वलित हो गई, एक मार्गदर्शन उनका होगा और वो अपने रास्ते पर चल सकते हैं, अपने कठिनाइयों से, अपनी बाधाओं से दूर हो सकते हैं और एक अच्छी राह पर वो चल सकते हैं। तो वो चाह रहे हैं कि इन कठिनाइयों से, इन बाधाओं से, इन परेशानियों से वो मुंह ना मोड़े और अपना रास्ता खुद बनाएं, अपनी मंजिल पर खुद चलें, वो दूसरों के भरोसे ना चलें। और वो चाह रहे हैं, वो PISCES चाह रहे हैं कि जो उनके पर्सन है वो उनके लिए चाह रहे हैं कि वो हिम्मत से काम लें, करेज से काम ले, जो उनके मन में डर बैठा हुआ है, जो वो घबरा रहे हैं, जो हिम्मत हार रहे हैं, उसे बाहर निकलें। और क्योंकि ये हार पर जीत का कार्ड है तो और यूनिवर्स जी उनके साथ हैं, ब्लेसिंग्स उनको मिल रही हैं, तो वो चाह रहे हैं कि अपने मन का डर बाहर निकालें, जिस चीज़ से डर रहे हैं उसे बाहर निकालें, हिम्मत के साथ, साहस के साथ वो एनर्जी लगाएँ, एफर्ट लगाएँ, मेहनत करें, कोशिश करें और अपना रास्ता, अपनी मंजिल खुद तय करें, क्योंकि उनको लग रहा है कि और वो ये भी चाह रहे हैं कि जो मेल और फीमेल एनर्जी है उसको बैलेंस करें। अगर वो ज़्यादा प्रैक्टिकल हैं तो वो वो थोड़ा सा अपने आप को हार्ड बनाएँ और अगर वो ज़्यादा सॉफ्ट हैं तो उसको थोड़ा, अगर वो ज़्यादा हार्ड है तो उसे सॉफ्ट बनाएँ और अगर वो सॉफ्ट हैं तो उसे हार्ड बनाएँ। तो वो चाह रहे हैं कि जो मेल और फीमेल एनर्जी है उसको बैलेंस लाएँ, उसको प्रैक्टिकल बनाएँ और तभी अपनी लाइफ में आगे बढ़ें, अपने हिम्मत के साथ, करेज के साथ और साहस के साथ उसे अपना रास्ता खुद बनाने की ज़रूरत है, अपनी मंजिल खुद बनाने की ज़रूरत है। इसको अभी चाहे उसके लिए उन्हें लोगों से किनारा करना पड़े, मेडिटेशन प्रेयर करनी पड़े और हिम्मत से, साहस से काम लेना पड़े और चाहे उसे इसमें थोड़ा सा समय देना पड़े, लेकिन वो अपने मंजिल, अपना रास्ता खुद ढूंढे। क्या चलिए देखते हैं अगले सेवेंटी टू आवर्स में PISCES के पर्सन क्या एक्शन लेंगे। क्या वो कोई एक्शन ले, लेने वाले हैं PISCES के लिए? अगले सेवेंटी टू आवर्स में PISCES के पर्सन क्या एक्शन लेंगे? अगले सेवेंटी टू आवर्स में PISCES के पर्सन क्या एक्शन लेंगे, देखते हैं। Ten of swords, the chariot और टू ऑफ वॉन्ड्स। तो वो अभी अभी वो थोड़ा सा परेशानी में है, दिक्कत में है, वो घबराए हुए हैं, उनको लग रहा है कि उनके अपनों ने ही उन्हें धोखा दिया है। तो वो अभी अपनी हिम्मत बटोरना चाहते हैं और वो उठ कर चलना चाहते हैं और अभी वो फ़िलहाल के लिए इसमें कोई एक्शन नहीं लेना चाहते। वो चाह रहे हैं कि अभी इसमें एक तरफा वो डिसीज़न लें और थोड़ा सा इसमें सही समय आने का, उचित समय आने का वेट करें। वो वो चाहते हैं कि इसमें हिम्मत के साथ, बहादुरी के साथ, करेज के साथ वो आगे बढ़ें। इसमें वो हिम्मत दिखाएँ और अगर वो अपने आप में क्योंकि उनको लगता है कि वो एक डिटर्मिन्ड बंदे हैं, वो सूरवीर हैं और अगर वो हिम्मत के साथ काम लेते हैं और मेहनत लगाते हैं, एफर्ट लगाते हैं, वो इसमें घबराते नहीं तो वो काफ़ी उठ कर चल सकते हैं और दोबारा से इसको, इस बिगड़े हुए काम को दोबारा से शुरू कर सकते हैं, जो जो उनके लिए ख़त्म हो गया है, जो रिश्ता ख़त्म हो गया है, जो उनको लग रहा है कि इसमें धोखा मिला है तो वो उसमें एक दोबारा से नई बिगनिंग, नई शुरुआत कर सकते हैं, इसमें रिकॉन्सिलेशन कर सकते हैं। तो उनको हिम्मत दिखाने की ज़रूरत है, गिव अप नहीं करना है, उठ कर चलना है और अगर वो उठ कर चलते हैं, हिम्मत करते हैं तो उनका ये काम हो सकता है, लेकिन फ़िलहाल के लिए वो इसमें कोई एक्शन नहीं लेना चाहते, वो अभी इसमें इंतज़ार करना चाहते हैं, वेट करना चाहते हैं। वो चाह रहे हैं कि जब तक हिम्मत नहीं आ जाती, जब तक ये सही समय नहीं आ जाता, सही डायरेक्शन उनको नहीं मिल जाती, उठ कर चलने के लायक नहीं होते, तब तक इसमें कोई एक्शन ना लिया जाए। वो रुक कर, ठहर कर, सोच विचार करके इसमें आगे बढ़ना चाहते हैं, इसमें एक्शन लेना चाहते हैं। फ़िलहाल के लिए वो अभी कोई एक्शन इसमें नहीं चाहते या फ़िलहाल के लिए अभी कोई एक्शन लेते दिखाई इसमें नहीं दे रहे हैं। तो इसकी गाइडेंस क्या रह, क्या बता रही है यूनिवर्स गाइड मी प्लीज़। PISCES के लिए गाइडेंस क्या है? PISCES या उनके लोगों के लिए इसमें गाइडेंस क्या है या तीन फरवरी से दस फरवरी तक के लिए क्या गाइडेंस रह सकती है? डेथ, द लवर्स और नाइन ऑफ वॉन्ड्स। तो उनके लिए गाइडेंस है कि जो ट्रांसफॉर्म हो रहा है उसे होने दीजिए, उसे जो बदल रहा है, जो चेंज हो रहा है उसे चेंज होने दें, उसे बदलने दें। वो जो जो उनको अपनी लाइफ में चेंजेस लग रहे हैं, जो बदलाव लग रहे हैं, जो उनके हो सकता है कि जो उनका रूट चक्रा है वो उसमें चेंजेस आ रहे हैं, जो कुंडलिनी उनकी हो सकता जो जो ख़त्म हो रहा है, जो उनके लिए नहीं बना है, चाहे वो बिजनेस है, चाहे वो पैसा है, चाहे वो प्यार है, जो उनके लिए बना ही नहीं है उसे जाने दें, उसे ख़त्म होने दें, उसे छोड़ दें। भले है अभी के लिए उन्हें परेशानी हो, इस चीज़ में दिक्कत हो, लेकिन आगे जाके इसमें खुशियाँ आ सकती हैं, ये अच्छा जा सकता है। अभी उनको इसे रिलीज़ करने की ज़रूरत है, इसे छोड़ने की ज़रूरत है और इसमें एक जो।
ये जो प्यार है, जो मोहब्बत है, उसमें उन्हें एक डिसीज़न लेने की ज़रूरत है, सोच समझ कर आगे बढ़ने की ज़रूरत है। वो इसमें गिव अप ना करें, उसमें स्टैंड लें, चाहे भले ही PISCES ने उनको दुख दिया है या उनके पर्सन ने उनको दुख दिया है, लेकिन वो इसमें जब तक आखिरी दाव नहीं लग जाता, जब तक इसमें मौका मिल रहा है, जब तक वो अड़े रहें, खड़े रहें, इसमें आ, आगे बढ़ें और एक डिसीजन लें। जो एडिक्शंस हैं उनको छोड़ें, जो उनको परेशान कर रही हैं, जो नेगेटिविटी है उनको छोड़ें और सोच विचार कर डिसीजन लें इसमें और एक सही समय का, उचित समय का इंतज़ार करें और सोच विचार करके इसको गिव अप ना करके इसमें जब जब तक ये एनर्जी चेंज हो रही है, जब तक ये चेंज आ रहा है, इसको होने दें और क्योंकि उसके बाद ही, अंधेरे के बाद ही एक उजाला होता है, एक रोशनी आती है, तो तभी इसमें वो सपोर्ट करें और इसको आगे बढ़ाएं। तो सोच विचार करके ही जो भी उनका डिसीजन है, हाँ या ना का, तभी इसमें वो डिसीजन लें और उनको सो, सोच विचार करके जो एडिक्शंस हैं उनको छोड़ छोड़कर और जो चेंज हो रहा है उनको चेंज चेंज होने दें, बदलने दें, क्योंकि चाहे भले उन्हें अभी के लिए दुख परेशानी इसमें आ रही है, लेकिन आगे जाकर उनके फ़ायदे के लिए है, उनको इसमें खुशियाँ मिल सकती हैं और वो इसमें बने रहें, अड़े रहें और इसको गिव अप ना करें। जब तक उनको इसमें प्यार नहीं मिलता, मोहब्बत नहीं मिलती या इसमें बैलेंस नहीं आ जाता, तब तक जब तक भी एक मौका इसमें मिल रहा है आगे बढ़ने का, तब तक वो इसमें स्टैंड लेकर रखें। आज के लिए बस इतना ही, फिर एक नई वीडियो के साथ मिलेंगे। अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट्स करना बिल्कुल मत भूलिए, क्योंकि इससे मोटिवेशन मिलता है, हेल्प मिलती है, प्रोत्साहन मिलता है। आज के लिए बस इतना ही। अपने तब तक के लिए अपना प्यार और आशीर्वाद बनाए रखें। नमस्ते, thank you so much.